हुआ है हलो सुदेंस विलकम बैक कैसे हो आप सब आप सब आप सब अच्छे होंगे सो आज हमें जो टॉपिक स्थार्ट करना है डाट इस चाप्टर 8 विच इस रीजिनल इकनोमिक इंटिग्रेशन जब यह टॉपिक आप लोग पढ़ रहे हो न तो इस बाग को समझो इस से पहले जो हमने टॉपिक काफी सारे पढ़े हैं उन सब का यूज हो करके इस चैप्टर की थियोरी बनेंगी तो मलब इस चैप्टर को पढ़ने में ऐसा नहीं है कि कुछ ज समझ में आएंगे ठीक है चलो करता हूं सबसे पहले हमें दिया हुआ इंट्रॉडक्शन पार्ट तो देखो इंट्रॉडक्शन में हमें क्या कहा है एक मन रुक जाओ सब्सक्राइब करने के लिए और कंट्रीज को इंट्रेड को इंप्रूफ करने के लिए जो भी अग्रिमेंट्स किये उन अग्रिमेंट्स की वज़े से टारिफ काफी एक्स्टेंट पर रिड्यूस हुआ उसके रिड्यूस होने की वज़े से कंट्री में कहीं ना कहीं काफी चीजों को लेके बेटर मेंट आई प्रोटेक्शनिस्ट का जो कॉंसेट था याद करो प्रोटेक्शनिस्ट के कॉंसेट में मैंने आपको समझाया था जिसमें यह बिलीफ करके चलते हैं कि डिमेस्टिक जो फरमस हैं उनको हमें क्या करना चाहिए प्रोटेक्ट करना चाहिए पौरं कॉंपेटिशन से पौरं से जो गुट्स आ रहे हैं उनको इंडिया मालब इंडिया कहा इसके बीचे की वज़ा बहुत सिंपल थी जो हमने पढ़ी थी कि अगर कोई भी गुट्स वहां रहे है जिसे है अगज़ामें याद करो इस तरीके एक्साप्ल मैंने दिया कि यह क्वोच्ट你要 वॉरोज़ है यह इंडिया में बन रही है अब इंडिया वाली बॉट्टल के अंदर कही तो इसी लिए हमें इस बात को समझना है कि यह जो inefficiencies create हो रही थी monopolization की वज़े से वह दिक्कत दे रही थी इस chapter में हमें कुछ cases पढ़ने protectionism के against कि अगर protectionism कोई country करती है तो उसके क्या-क्या दिक्कत आ सकती है और हमें यह भी समझना है कि जो economic integrations होते हैं regional या international level पर उन से क्या impact पड़ेगा राइट चलो आगे start करते है protectionism is often used to make desirable redistribution of income from one section of the society to the other वो कहें कि जो protectionism होता है वो क्या होता है इस अफन used to make desirable redistribution of income from one section of society to the other protection raises the profits of the domestic producers at domestic at the cost of at the cost of the consumer who suffer a loss of consumer surplus अब कैसे क्योंकि international consumer surplus का मतलब क्या होता है जब कोई consumer किसी चीज के लिए 2 रुपे पे करना चाहता है मला उसके दिमाग में के हां आयम रेडी टू पेर रुपी टू बट वो चीज उसको कितने में मिल जाए से एक रुपे में मिल जाए तो आप पे करना चाहरे हो दो रुपे मिल आपको गई एक रुपे में तो यह जो एक रुपे का गाप है इसे हम क्या बोलते हैं इसे हम बोलते हैं कंज्यूमर सरप्लस एकनोमिक्स में अपने माइक्रो में पढ़ा होगा अपने फरस्ट एर फर्स सेमेस्टर जब भी इंट्रोडक्शन एकनोमिक्स आई होगी आपके पास अब वो कह रहा है प्रोटेक्शनिजम में प्रेस करना पड़ेगा आपको क्योंकि competition नहीं है तो आपको उस चीज के लिए rate ज्यादा देना पड़ेगा यह चीज आपको loss करने पड़ती है वो कह रहे कि देखो इसमें होता क्या है कि अगर consumer को imported good comparatively lower rate पे better quality का मिलेगा तो protectionism जो है उस चीज को रोग देती है क्योंकि protectionism में जो आपके domestic industries produce कर रही है आपको वही consume करना पड़ेगा आपके पास कोई choice नहीं है कि आप कोई better quality जो है cheap rate पे ले सको अब वो कह रहा है इस case में होता क्या है इस case में होता यह है कि further as trade benefits relatively abundant factor under actual owner model of international trade scarce factor needs to be given protection वो कहरे कि अगरे मिसके अंदर बात करे तो जो scarce resources है उनको आपको कही ना कही protection देनी पड़ेगी free trade may lead to influx of harmful commodities through unscrupulous merchants on account of free international movements consequently government starts acting nationally rather than internationally although people as a whole lose globally when trade is controlled those of the particular country gain वो कहरे कि देखो जब कहीं न कहीं आपको trade international level से करने से रोका जाता है तो हो सकता है कि short term में आपको यह benefit दिखाई दे but long term के अंदर इस चीज़ का आपको नुकसान देखना पड़ सकता है ठीक है आगे का है as opposed to free trade protectionism promotes trade restriction to safeguard the interests of trading countries from low prices imports वो कह रहे है अगर हम उसकी बात करे है अपोज तो free trade protectionism promotes trade restriction free trade में क्या होता था कि आप कोई भी चीज कितना भी मर्जी जो है मंगा सकते है उसमें कोई problem नहीं थी बिना किसी restrictions के यह theories हमने पड़ी भी थी राइट protectionism promotes trade restriction to safeguard the interests of trading countries from low price imports तबकि protectionism क्या करता है कि जो low price imported goods आपके देश में आ रहे है ठीक है उनको protect करता है उनको safeguard करता है राइट a nation may choose different forms of protection based upon several factors वो करें कि एक nation जो है काफी सारे बातों पर यह निर्णा है ले सकता है कि मुझे किस तरह का protection अपनी country में करना है these include the size of the country and the share in the world trade यह सबसे पहले matter यह करेगा कि country का size कितना है और उसका world trade में कितना percent contribution the economic competence of the country's domestic producer आपके जो domestic producers है वो कितने competent है कि वो international market में किस extent पर competition कर सकते है the quality and acceptance of the product across the globe based upon its nature अब दूसरी बात क्या आती है quality and acceptance of the product मलब आपको यह भी देखना पड़ेगा कि प्रड़क की quality क्या है और उसको internationally कितना ज्यादा accept किया जा रहा है पुरे globe में the areas which need to be targeted from the policies and the amount of welfare effect that needs to be generated etc आपको यह देखना पड़ेगा the areas which need to be targeted from the policies ठीक है कौन कौन सा area जहापे आप टार्गेट करना चाह रहे है यह सारी चीज़े free trade is difficult to establish its long term survival with stability is also questionable due to various reasons वो कहा है कि बिल्कुल ही policy adopt कर रहे हो तो उसमें दोनों ही बाते हैं अब कुछ extent पर वो अच्छा भी है कुछ extent पर वो बुरा भी है तो दोनों ही तरह की बाते इसमें आती है अब बात करते हैं case against protectionism ठीक है protectionism के against कौन सा case है free trade makes people accustomed to cheaply manufactured foreign goods and thus destroy local industries okay free trade होता है make people accustomed to cheaply manufactured foreign goods and thus destroy local industries okay free trade होता है जो मनलब cheaply manufactured किया जाता है ठीक है cheaply manufactured foreign goods and thus destroy local industry उसमें होता क्या है जिसे कि china नहीं क्या किया इंडिया के case को लेकर के मैं आपसे बात करूं तो उन्होंने वहां पे अपनी country में free trade कर दिया और मतलब वहां पे जो बहुत cheap quality goods ते उन cheap quality goods को dump कर दिया Indian markets में जिसकी वैज़े से आप कही न कहीं यह देख रहे हो कि जो local industries है वो हर एक sector की बरबाद हो गई क्योंकि चाइना से आने वाले किसी भी तरीके के जो consumer product है वो बहुत सस्ते थे तो और इंडियन market एक competitively ऐसी ही market है जहां पर अभी भी लोग competitively quality के quantity में believe करते हैं the destruction of Indian handicrafts particularly cotton textiles through free and unrestricted import from English textiles is a glaring example अगर आप लोगोंने इंडियन economy पढ़ी होगी तो आपने पढ़ा होगा कि 1947 के टाइम पे जब हमें freedom मिली उससे पहले जब two almost one ninety years उन्होंने राज किया था बट 200 साल बोला जाता है 200 साल तक बिटिशस ने हममार पर रूल किया तो उन्होंने क्या किया था उन्होंने इसी policy को उन्होंने कहा था कि अगर इंडिया इंपोर्ट करेगा finished goods Britain से तो आपको कोई टेक्स नी देना तो जब ऐसा कुछ हुआ तो वहां से आने वाले goods competitively सस्ते पढ़ गए तो machine से बने हुए goods competitively सस्ते और better quality में होते थे तो इंडिया का पुई तैसे बर्बात होता है the growth of nations was a necessary condition post world war every nation wanted to create self-sufficiency or self-reliance through greater import substitution at the beginning stage followed by rigorous export promotion of both capital and consumer durable goods okay one of the biggest challenges facing ahead of these companies was the level of divergence that existed at macro economic level वो कहें जो सबसे बड़ा challenge आया students वो किस चीज़ का आया वो यह आया कि जब हमने macro economic level पे इसको देखा तो हमें face करना पड़ा this acted as a hindrance towards swift movement of products and services as larger economies were able to easily dominate and acquire greater show of global trade वो कहें क्योंकि इसमें नुक्सान किसका हुआ वही सारी बात है गूम फिर के एक जगहा आती है कि बड़ी मचली हमेशा चोटी मचली को खा जाती है तो यहां भी वही बात आई कि जो countries का international dominance जादा था जिन countries के पास actually में trade करने के लिए चीज़े बहुत जादा थी उन countries ने क्या किया जो चोटी-चोटी developing economies थी उनको पूईतर से खतम कर दिया okay this post constant threat to smaller developing economies which kept their progress delayed these production policies are the only solutions for economies to make space for their products in the international market the arguments should hence be understood in the context of our explanation चलो अब पहले economic arguments करते है किसके लिए support में protectionism के सबसे पहला है alteration of terms of trade tauts अपने शायद उसमें भी बढ़ाओ का tauts में क्याल से law में भी आता है tauts करके यह वही है मतलब वही नहीं है मतलब heading वही है content तो अलाग है for countries producing and exporting or importing a large part of world's demand for same product terms of trade get improved through imposition of tariffs and other trade restrictions वो क्याया थे को समझो for countries producing and exporting or importing a large part of world's demand वो क्याया कि कोई भी country जो की produce कर रही है और export कर रही है या फिर import कर रही है a large part of world's demand मिला जो भी world में demand किया जाना उसका एक बड़ा portion same product का terms of trade get improved through imposition of tariffs and other trade restriction this helps in forcing down the prices in the exporting country consequent upon the reduction in demand for foreign goods in the domestic market अब जब आपने same products जो आपके देश में आ रहे थे आपको लगा कि रही भाई नहीं यह नहीं आने चाहिए तो आपने उनके उपर क्या किया आपने उनके उपर बहुत जादा taxes को impose किया जब आपने उनके उपर heavy taxes को impose किया तो students इससे किस तरह की प्रॉब्लम आई इससे यह प्रॉब्लम आने लग गई देशों के अंदर कि लगातार जो domestic market के goods थे वो लोगों के लिए सस्थे पढ़ने लगे तो यह फाइदा हुआ लेकिन जो लोग export कर रहे थे उनको तो दिक्कत आई ना क्योंकि वो अपनी market expand नहीं कर पाए however it requires that the demand for the commodity is more elastic than supply क्योंकि अगर prices बढ़ेंगे देखो एक चीज होती है तो सुन ध्यान से देखना बहुत सिंपल सी बात है समझने के लिए की ना देखो क्या है कि एक मिंट हाँ elastic demand का मतलब यह हो जाता है जब particular किसी भी प्रड़क के price में change आने की वज़े से उसकी जो demand है वो काफी जादा change हो जाए तो वो elastic है लेकिन अगर किसी चीज़ के price में change आने से demand चोटी मोटी change हो तो वो inelastic है अब वो कह रहा है कि देखो इसमें हमें सबसे पहले देखना है जो foreign के प्रड़क के जो demand है वो elastic होनी चाहिए क्योंकि अगर उसका price change होगा लोग कहा है चलना चोड इतना भी important नहीं है यही वाला ले जेते है तो कि अगर inelastic demand होती तो क्या हो affected and its factors of production are limited alternative uses और यह भी आपर देखना पड़ता था कि बहुत कोई और alternative markets नहीं है जहां से supplies चोई उसको divert किया जा सकता है the demand for the exports of the country imposing the tariff must be unaffected by the loss of income suffered by the countries who find their sales abroad reduced क्या रहे कि अब एक और भी चीज़ थी the demand for the exports of the country imposing the tariff okay must be unaffected by the loss of income क्योंकि देखो कहीं न कहीं आपने demand जो है मलब जो exports आपके देश में हो रहे थे उसको बंद किया उसको बंद करने से जो international market जो country वो एक्सपोर्ट करने थी उसकी income जो है उस पर impact आएगा तो आपको ये भी चीज़ जो है वो भी देखना चाहिए कि वो जो country है वो country आपकी income कम होने से आपके उपर कुछ खास effect ना आए तो ये दो बातों का जो ध्यान है वो रखना पड़ेगा protectionism करने से पहले ठीक है next आए अगा दिये तो जैसे ही आपने restrictions किये देखो लिखा भी वर non-essential ये बात समझो आप इंडिया या कोई भी developing nation को लेके बात करो ठीक है आप काफी extent पे consumer goods अपने देश में बना सकते हैं और वो essential जो आपके पास जो भी चीज़े आप उनको अपने देश में बनाए लेकिन जो non essential चीजें हैं जैसे कि गाड़ियां हो गई या unnecessary कोई भी services हो गई जो आपकी country को अतनी बहुत requirement नहीं है बहुत जादा luxury items हो गए तो ऐसी चीज़ों के उपर अगर अपने import duties जादा लगा भी दी तो उससे कोई दिक्कत नहीं है but these can raise retaliation and act as a impediment to growth लेकिन इन सब में दिक्कत ही कुछ आपके उपर impose करेगा in 1970s the OPEC restricted their output of oil thus driving oil prices up turning TOT in their favor while in mid 80s an increase in oil output led to drastic reduction in the relative price of oil and adverse TOT तो वो कह रहा है कि देखो यहीं पे हुआ कि OPEC ने restrict कर दिया कि इस चीज़ को अपने output के मनलब जो oil का output था इससे prices बढ़ गये supply कम prices जादा हो गए तो TOT को अपने favor में कर लिया while in mid 80s an increase in oil output लेकिन जब mid 80s आया तो और countries की तरफ से भी oil का output आया जिसके वैसे क्या हुआ reduction होगे prices में तो TOT के adverse में आ गया similarly a country providing a large fraction of the world's demand may cause prices to fall by restricting demand वो कह रहा है कि अगर मानलो को यह country है जो किसी भी world के demand का एक बहुत बड़ा जो fraction है वो provide कर रही है तो वो क्या कर सकती है students यहां पर साफ लिखा हुआ है वो क्या कर सकती है इससे TOT उनके favor में आ जाएगा both these techniques lower world output to a small group of countries may get a large share of this world output चीक है तो इस वज़े से क्या होगा कि कही न कहीं किसी के जादा इससे में आ जाएगा किसी के इससे में काम आ जाएगा आगे दिया है natural monopoly natural monopoly देको students ऐसा होता है कि कुछ कुछ country के पास कुछ resources significant amount में होते हैं which gives them the advantage of natural monopoly the policies also provide negotiation and bargaining power for trading partners especially if the country is a natural monopoly but this policy argument is not free from the fact that its survival is short will try to develop substitutes bargaining power also gets affected if trading partner cannot offer a substantial gains also even after existence of a monopoly a small economy fails to exert pressure on its large trading partner यह हमें देखना पड़ेगा next है diversification advantage while comparative advantage might dictate that a country should specialize in producing a narrow range of products वो क्या है कि comparative advantage जो हमने पढ़ा था theory वो यह कहता ना कि आपको उन चीजों का export करना चाहिए जो आप comparatively better cost पर बना सकते हो the government might prefer the social advantage of a more diverse economy लेकिन आपको यह बात समझना पड़ेगा कि government जो है government को अपनी economy को diversify करना पड़ते है देखो अगर students अगर हम किसी diversified economy वो है पहले समझो जिसने अपने primary sector के अंदर भी काफी सारी चीजों में growth की हुई है not only in agriculture, mining, extraction, querying ठीक है और polytry farming, livestock farming काफी सारी चीज़े develop कर रखी है secondary में भी काफी सारी चीजों पर उस country का जो ध्यान मेनुफेक्ट्रिंग के अंदर भी काफी सारी चीज़े manufacturing हो रही है similar भी service sector एक country जो अपने portfolio को अमेशा diversify करेगी उसको फायदा यह रहेगा कि अगर कुसी एक, दो, चार product की international market में demand कभी खतम भी हो गई तो वो बाकी products के basis पे अपना survival देख सकते हैं लेकिन अगर country diversify नहीं होगी like example मैं आप से लेना चाहूंगा कोवेत का कोवेत का जो GDP है उसका 95% comes from oil, crude oil, आज तो ठीक है लेकिन आज से अगर मालो 30-50 साल बाद जब या तो reserves oil के क काम हो जाएंगे या फिर माल लेते हैं की alternative solar energy पर बहुत जादा aggressively काम किया जा रहा है अगर उसके उपर बहुत जादा extension में काम कर दिया गया तो कहीं ना कहीं आपको फिर crude oil के requirement बहुत कम हो जाएगी तब कोवेत क्या करेगा इसलिए एक economy को कोशेश करनी चाहिए के एक diversified economy क के अंदर रहके काम करें ओके so the consumer get a wider range of occupations as well as products this would more than compensate for a declining living standard so ये चीज़ आपको obviously living standard down होने में compensate करेगी क्योंकि आप सब जगह से कुछ ना कुछ काम कर लेंगे next is self-sufficiency self-reliance अब protectionism की policy आपको self-reliant बनाती है क्योंकि हमने पढ़ा ही है कि protectionism में आपका target ही students क्या रहता है कि जो समान आप बाहर के देशों से मंगा रहे थे उनका substitution domestic level पर करो और तो चीज़े बहुत साधा mandatory के वल उन चीज़ों को import अपने देश में किया जाए right तो जब आप import substitution की policy को adopt करते हैं तो actually में आप अपनी domestic industries को prepare कर रहे होते हो to manufacture the alternative goods जिससे की आप dependent अपने देश पर रहोग है तो आपको उतना problem नहीं आएगा क्योंकि आपके domestic industries capable है उन चीज़ों को handle करने के और import substitution से एक सबसे important चीज़ होती है save हो जाता है इससे हमारे पास क्या Forex हम इससे अपना Forex save कर पाते हैं और Forex को save करना बहुत जरूरी होता है students ठीक है चलो next is infant industry argument the industry first to enter the field has tremendous advantage a newly started infant industry may find itself unable to compete with the well-established big police competitors already producing on a large scale the guaranteed home market will enable it to get over its feeding problems over time it will be so strong that it can compete on equal terms with the rest of the world वही वाली बात है जो मैंने आपको बहुत starting में समझाही थी कि अगर आप अपने toddler stage वे तो आपके parents कोशिश करते हैं कि school drop करने जाते हैं school ले के आते हैं school से ले के आते हैं सारी चीजों का take care करते हैं but after certain age let's say suppose के 12 13 14 के बाद वो कहते नहीं आप खुद जाओ खुद आओ सेम वही बात है कि starting के case में तो ठीक है क्योंकि जब नहीं नहीं industries बन रही है तो उस time पर वो domestic जो competition है वो उसको face नहीं कर सकती लेकिन अगर time के बाद जब वो growth कर चुकी है बेटर अपने आपको stand कर चुकी है अगर आप उस time पर अगर अपनी countries को बोलोगे के भाई हाँ आप international work के साथ competition करे तब आपके बास क्या हो सकता है then you get might get an advantage जस्त अभूर सोने अलो चीक चीक झाल तो चलो आगे बात करते हैं दिस अर्गुमेंट is the means for raising the living standards in static as well as dynamic form in least developed countries there is an advantage for production in terms of low cost due to abundant labor resulting in economies of scale but the real problem lies in establishment of an industry even in the presence of advantages because of small size or lack of knowledge thus nations argue that such industries can only survive under protection and restriction from foreign competitions hopefully soon as you have to understand the story so one more question then further अगे बड़ते हैं चलो आगे है थागे है तो आगे है the dynamic form of the argument focuses on the constantly changing nature of technology here also the early entrants in the field enjoy a larger advantage over others in terms of experience and acquired ability but the expansion of these skills requires protection of domestic industries in the early stages of their development once these countries catch up with the advanced technology protection may be removed right but this policy may lead to stagnancy stagnancy कैसे हो जाएगी स्टार्टिंग का मैंने नहीं बताए क्योंकि आपको पता है कि इसमें समझ में आ रहा है stagnancy कैसे हो जाएगी क्योंकि वही domestic industry आपके market में rule करती रहेगी करती रहेगी और क्योंकि competition नहीं है तो शायद वो अपने आपको improve करने की कभी सोचे बेना इस वे में हो सकता है कि ये जो policy आपकी protectionism की वो stagnancy क्रेट कर दे However, if a clause is added that protection will be given if the industry becomes successful in foreign markets in a specified time period, this problem may be effectively dealt with This was the method followed by and large in all the currently economically advanced countries like Germany, France and to some extent the early English industries during the industrial revolution which were helped by the prohibition of imports of Indian cotton goods So this argument is seen with skepticism because of certain drawback The infant industry survives with fuller effect for a developing country as compared to a developed industrial economy Other problem like identification of an infant industry and provision of subsidy rather than tariff is an important point A government can also provide a subsidy or tax exemption which can be beneficial Okay, जो और argument है वो ये कहते हैं कि अगर आपको उनको protect ही करना है तो आप उन्हें tax exemptions दे दे जिनसे उनकी costing कम हो जाए या फिर आप उन्हें किसी तरह की subsidy provide कर दे जिससे उनकी cost income हो जाए Rather than कि आप उस पर क्या लगाए तरिफ लगाए तो ये चीज़ आपको ध्यान रखने चाहिए Next is learning by doing practice The dynamic versions of the infant industry argument is supported by the reason based on learning by doing skills And other things required to develop comparative advantage may be learned if enough time is allowed for the learning to take place In fact the pattern of comparative advantage can even be changed over time वो कह रहा है कि अगर हम comparative advantage की बात कर ओवर time वो change हो सकता है So the success of many newly industrializing countries NICs such as Brazil, Hong Kong, Taiwan etc Seem to be based on this argument of acquired skills and government policies that created favorable business conditions to acquire them आप वो कह देखो Brazil हो गया, Hong Kong हो गया, मैं इसमें यो यही भी बोलना चाहूंगा इन countries में जो government है, वो business को actually में प्रमोट करने के लिए काफी सारे contributions कर रहे है काफी सारा पैसा research and development में government की तरफ से खर्च किया जा रहा है जिससे कि इनको foreign competition से बचाया जा सके के 10, protecting a domestic industry from foreign competition may be its management, give its management time to learn to be efficient and stable force time to acquire the needed skills अज आपको पता होगा कि मतलब Taiwan semiconductors के मामने में one of the leading countries है, ही कह है, world में तो कही न कहीं आपने जब उनको time दिया अपने आपको grow करने का तो उन्होंने grow किया और आज वो world की बहुत बढ़ी बढ़ी countries से, US, India जैसी countries से भी क्या कर रहे है, अपने competition में आ चुके है, right, चलो, next है, exploration of strategic trade advantage, in the case of new products, the firm must, the worst firm to develop and market, it successfully may earn a substantial pure profit, वो कहारे कि देखो, अगर new product है, और जिस firm ने पहली बार बनाया है, तो हो सकता है, उनको starting में तो बहुत बढ़ीया profit हो जाए, if protection of the domestic market can increase the chance, that such a firm may become an established firm, in the international market, in the long run, the protection may pay off, वो कहारे कि अगर, actually में ऐसा हो पाया, कि आपने जो उनको protection दी, जिस protection की वजे से, उनको बढ़ीया profit मिला, तो कही ना कहीं ये चीज़ पे-off हो गया, may of today's high tech industries, example, computers, aircraft, etc., have huge initial fixed cost of entering a market, in such industries, there may be a room for only a few firms, yet if these costs have to be recovered, each of the firms must have a large volume of sales, आपको पता है कि जो कुछ industries है, उनके, मानलो यहां तो इनने computer और एक आफ लिखा है, आप automobile ही मानके चलो, कितनी बड़ी industries है, initial investment कितना जाधा है, तो initial investment जाधा है, तो उस cost को cover करने के लिए बहुत जरूरी है, कि आपके पास बहुत जाधा volume होना चाहिए, sales बहुत साधा होनी चाहिए, तब ही आप cover कर पाऊगे, वनना नहीं possible, these characteristics are sometimes used to provide arguments for subsidizing development of such industries, तो कई बारी, government says, subsidy को बात, subsidy के लिए बात करते विए, यह argument सामने रखे जाते हैं, कि आपको इस तरह की चीज़े करने चाहिए, तब ही वो countries जो है, अपने चीजों को cover कर पाएगे, next is protection against unfair action, to protect against unfair actions by foreign firms and governments, predatory practices like giving subsidies to the exporters may be adopted to artificially lower their price and harm domestic producers, और go in for price discrimination, called dumping, dumping के बारे में हमने बहुत पहले भी पढ़ा था, कि कोई country क्या करती है, अपनी countries में subsidies बहुत ज़्यादा, export subsidies बहुत ज़्यादा देती है, जिससे की foreign में वो goods, मनद उनको यहां पे देश में सस्ते बने, और वो foreign competition को तोड़ने के लिए उस goods को वहां बेज के, बहुत सस्ते में बेज सके, तो इन सब चीज़ों से protectionism आपको बचा सकता है, अब कुछ आपको दे रहे के non-economic arguments क्या है, defense and security, industries producing defense equipments need to be protected for strategic green, तो यह आगया non-economic reason, अभी तक हम बात कर रहे थे कि economy के लिए आपको क्या फाइदा हो सकता है, अगर आप protectionism की policy को adopt करेंगे, अब हम बात करते हैं कि अगर आप protectionism की policy adopt कर रहे हैं, तो non-economic आपके क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं, तो सबसे पहला तो आपके internal country के internal matters हैं वो बाहर share नहीं होंगे, इस बारे में थोड़ा सा part अगर आपको याद हो तो हमने पहले भी discussion किया था, तो यह सबसे बड़ी चीज है क्योंकि आपके internal security से बड़ी तो कोई भी चीज नहीं होती, तो अगर आपने defense और security जैसी चीज़ों में foreign किसी country को enter करने दिया, तो यह चीज होता हैगी, मैंने आपको example दिया था ना कि अगर आप कभी UAE के बारे में देखना पड़ना, तो what you will get to know, आपको यह पता चलेगा कि जो UAE की government है, वो government क्या कहती है, UAE की government यह कहती है कि हमारी country के अंदर देशे उन लोगों ने WhatsApp को ban कर रखा है, WhatsApp को ban करने के साथ साथ, अगर मैं आपको था हूँ, अगर आप iPhone user है, तो उस iPhone user में आपके i-messages, आपका FaceTime, यह सारी चीज़े UAE government ने ban कर रखे, क्योंकि यह सारा जो data है, यह सारा data किन के पास आता है, US government के पार, तो just in order to protect their internal policies and security concerns, उनने इन सारी चीज़ों को ban किया, क्यों ban किया, ताकि country के internal data कहीं पर leak ना हो, नेक्स आपके पास है employment, क्योंकि अगर आप protectionism की policy को adopt करोगे students, तो आपको क्या फायदा मिलेगा employment, विकर्स जो foreign से आने वाली companies आपके products को इंडिया में या किसी भी developing country में बेचेगी, तो उनकी production तो domestic है, मलब चाइना से जितने भी goods किसी भी market में एंटर होते हैं, चाहिए इंडिया में चाहिए कहीं भी enter होते हैं, यह जितने में कुछ कहीं भी enter किये जा रहे हैं, आप एक बात सोच करके देखो कि production तो इनकी चाइना में है, जिसकी वज़े से चाइना का employment rate बहुत जादा है, चाइना में कोई भी problem नहीं है employment को लेकर के, लेकिन जिन countries में यह goods enter करते हैं, उन सारी countries के अंदर जो problem है unemployment का, वो सबसे जादा आ जाएगा, क्योंकि जैसे ही यह goods enter करेंगे, वहां की domestic industry को hamper करेंगे, तो इस वज़े से employment का concern है, वो भी आपको फायदा देगा, अगर आप अपनी protectionism की policy को adopt करेंगे, next is social welfare, social welfare कैसे, क्योंकि अभी employment की बात की, सबसे जादा social evils जो create होते हैं, वो जब पैसा नहीं होता, उसी की वज़े से होते हैं, क्योंकि जब आपके पास sufficient amount of money होते हैं, अगें बात चीज़े हैं general और specific, जिसे नहीं बुद्धी आनी, उसे कभी बुद्धी नहीं आनी, चाहे पैसा हो, चाहे पैसा ना हो, और जिन्हें आनी हैं, उन्हें कम में भी आ जाती है, बट generally यही देखा जाता है, कि अगर आपके पास सही education और सही amount में money हैं, तो आपके अंदर चाहे किसी भी तिरह का greed हो चाहे चोरी करने का, या चाहे कोई और crime करने का, वो compatible चीज़ें कम आती है, reason है कि आपके situations जो होती है, वो आपको ऐसा करने देती नहीं है, या सोचने भी नहीं देती, अब अगर आपके पास पता है कि आपको पूरे दिन का बहुत वैसे ही काम रहता है, सब्सक्राइब करते हो, या आपको जोब में हो, या आपको चोटा मोटा शॉप है, आपको पहले ही पता है, पूरे दिन काम इतना जादा है, वहाँ पे riots अगर हो भी रहे है, मान लो BJP के इतना जादा प्रोवोक करने के बाद, हिंदू-मुस्यम दंगे उन्होंने करवाई दिये, BJP की गवर्मेंट ने, तो जो भी जितने गवार लोग होंगे, वो जाएंगे लड़ने के लिए, क्योंकि जो भी पढ़ा लिखा आदमी है, समझदार आदमी है, वो BJ BJP के इस एजंडा के चकर में नहीं आने वाला, क्योंकि जो पढ़ा लिखा आदमी है, उसके लिए religion जो है, वो एक lifestyle जीने का तरीका होता है, it's not a way कि आप religion को ले करके इतने कट्टर हो जाएंगे, कि आप लोगों को मारते काटते रहेंगे, ये चीज़े नहीं करने वाले, राइट, so this is what you need to understand, कि अगर एक country protectionism की policy को adopt करेंगी, उसके domestic industries बहुत प्रमोट होंगी, जितनी जादा domestic, क्यों चाइना के अंदर ऐसी कोई problem नहीं आती, दो चाइना किसी religion को नहीं मानता, बट चाइना के अंदर कोई problem नहीं है, राइट्स अगर जिसे चीज़े नहीं आती चाइना में, हाँ हमें मीडिया के बारे में ज्यादा reports नहीं पता, वो तो बात true है, लेकिन चाइना की technology, इंडिया अगले 50 साल में भी adopt नहीं कर पाएगा, आपकी economy is dollar 4 trillion, ठीक है, that is okay, but आप इस बात को deny नहीं कर सकते हैं, कि चाइना की पास जो चीज़े हैं, वो इंडिया अगले 50 साल में भी नहीं कर सकता, इंडिया के लिए possible ही नहीं है, चाइना में कोई भी unemployed नहीं है, despite having this much population, policies अच्छी है, so this is what you need to understand students, की country के अंदर protectionism की policy, और चाइना के पास कहीं नहीं के protectionism की policy है, क्योंकि वो अपनी domestic production को intact रखता है, अपने exports को बहुत जादा रखता है, और imports नहीं करता, और इंडिया, comparative लेकर मैं बोलूँगा, इस particular matter में, तो इंडिया एक बहुत बेवकूफ देश है, क्योंकि हम domestic production कुछ करते हैं नहीं, ठीक है, और सिर्फ imports के उपर बहुत जादा dependent है, क्योंकि इंडिया में दिखावे की चीज़े, competitively बहुत जादा रहती ह है, ठीक है, चाइना के लोग, चाइनीज जितने भी goods बनाया जा रहे है, उन आप सोच सकते हो, कि वो country जो Google तक को अपनी country में enter नहीं करने दे रही, तो वो उस country की technology किस extension पे हो सकती है, ठीक है, and this is the reason कि चाइना में कोई unemployment नहीं है, अगर है भी तो बहुत कम extent पे होगी, ठी जिए small one does not want to take example given the rate of technological advancement, so risk of specialization आपके लिए क्या फायदे मन दो सकता है, कि देखो, अगर आप एक country है, जो country अपने level पे, जो भी चीज़े आप specialized है, उनी चीज़ों में deal कर रहे है, तो वो आपको एक बहुत बढ़ा advantage दे सकता है, क्योंकि दीरे दीरे वो काम करते करते, economies of scale की वजे से, यह cost of production will be very low, और जब वो चीज़ हो जाएगी, तो आपको फायदा मिलेगा, next is protection of specific groups, although free trade will maximize per capita GDP over the whole economy, some specific groups may have higher incomes under protection than under free trade, example of firm or industry which gets monopoly power, when competition is restricted by imposing a tariff, they end up earning a large share of national income and being better off under restricted trade rather than free trade, वो कह रहा है कि देखो कुछ चीज़े ऐसी होती है, जिसे आज देखा जाए, तो डियो पॉली है, किसके मामले में, अगर मैं आज की डेट में, communication की बात करूं, मनलब SIM card वगरे की बात करूंगा, तो उसमें डियो पॉली system है, क्योंकि major giant अगर देखा जाए, तो हमारी country में कितने हैं, दो, एक, या तो ज्यादा तर user आपको ATL वाले मिलेंगे, या फिर दूसरे आपको user कौन मिलेंगे, जियो वाले, तो ATL और जियो, अब ये दोनों बढ़िया मौच कर रहे हैं, कि दो ही बैटेव है, हाँ वी आई करके Vodafone और idea merge हो गया, बट आपको भी पता है कि उसके consumer base उतना जादा नहीं है, जितना इन दोनों का consumer base है, तो अगर ATL और GEO को ले करके मैं बात करता हूं, तो बढ़िया enjoy कर रहे हैं, लेकिन अगर ऐसे में, इंडिया बाहर से और communication companies को आने दे, तो इन दोनों groups को सो नुक्सान हो जाएगा न, इस वज़े से protectionism की policy कई कि बारी, तो जो specific groups है, जिन्नोंने अपना market share बहुत बढ़ा कर लिया है, monopoly के benefits ले रहे हैं, उनको ये benefits होने बंद हो जाएंगे, ठीक है, next step बात करते हैं कि अगरा protectionism की policy को adopt करेंगे, तो cases इसके against क्या आएंगे, the proponents, the proponents of this theory agree in favor of free movements of goods and services across border, so as to create world economy with such greater integration and competition, under this free trade policy, there is no interference with trade, such policy maximizes the world output of diverse sports and services, but that each country is able to produce a commodity at the least cause by applying the principle of comparative advantage, ये अगेंस है, in the words of Adam Smith, free trade means that system of commercial policy, I hope student Adam Smith पता होगा आपको पादर of economics इने ही बोला जाता है, father of economics, professor Adam Smith, okay, which draws no distinction between domestic and foreign commodities and therefore, neither imposes additional burden, nor grants any special favor to the former, even when duties are imposed, these should not at all protection अगा, means free, right, चलो, अगे में कुछ पॉइंट जेवे है, gain in output and well-being from specialization, self-sufficiency is meant only for selected items of national interest like defense, energy, health, etc, rest of the commodities should be trapped openly to make people better off, people say, okay, self-sufficiency बहुत जरूरी है, लेकिन कुछ चीजों तक अगर रहे तो बेटर रहेगा, जैसे कि मानलो आपको specialization करना है, तो आपने food grains में कर लिया, आप food पे किसी और country पे dependent नहीं हो, आप अपनी country के अंदर ही food इतना sufficient grow कर लेते हो, defense के item है, energy sector है, health sector है, education sector भी में मान लेता हूँ, ठीक है, लेकिन बाकी चीज़े आपको क्या करनी चाहिए, आपको बाकी चीज़े competitive world में लानी चाहिए, जिससे कि जो country जिस चीज का best है, आप अपने लोगों को उसका best दे सकी, next a growth effect, the policies followed by the government under protectionism could also be discriminatory in nature, causing benefits to only a segment or class of society, both consumers and unprotected industries suffer, as a result there is a danger of corruption to corner protection benefits, while free trade stimulates economic growth, the increased real income through free trade raises the level of saving, the higher the level of saving ensures higher rate of investment and capital formation, in this way the developing countries can break the vicious cycle of poverty and achieve self-sustained growth, देखो एक बात सबसे important है, कहीं ना कहीं जो protectionism है, वो discriminatory हो जाते हैं, क्योंकि कुछ इंडस्ट्री से वो grow करती जाएंगी, कुछ नहीं कर पाएंगी, और कई बारी corruption के chances बढ़ जाते हैं, और सबसे important देखो पता है क्या है, अगर आप भार के industries को आने देते हो, तो वो अप का जो cycle है, वीशे cycle वो break हो पाता है, तो यह चीज़ आपको लिए जरूरी हो जाती है, next है financial implications, protection especially that of export subsidies bring in greater burden on government finances, those in the form technical and administrative restrictions create time as well as efficiency lacks leading to increased overhead cost, right, effect on competition, protectionism results in the emergence monopolies in the domestic economy, causing inefficiency with rising costs and prices, वो कहें कि जो protectionism होता है कही बारी जो जिसकी वज़े से कहीं ना कहीं, emergence हो जाता है monopoly का, उसकी वज़े से वो cost and prices बढ़ जाएंगे, तो कि जब monopoly आएगी तो वो अपने मर्जी से charge करेंगे, वाईल free trade promotes competition, क्योंकि competition है, तो competition में हर person बहुत अच्छा काम करने की उसकी उसकी है, okay, एक से inter country relation, of course जब 2-3 countries आपस में मिलकर के trade कर रही है, trade के अंदर काफी सारा amount लगता है, तो इससे कहीं ना कहीं एक दूसरी country के लिए जो relation है, वो cordial relation जो है, वो develop होते है, लेकिन अगर आप वहीं protectionism कर देंगे, तो वो relations कहीं ना कहीं खराब हो जाएंगे क्योंकि countries को लगेगा कि ये country arrogant हो रही है, हमें entry नहीं करने दे रही, अब कभी अगर हमें कहीं कहीं कोई जरूर पड़ेगी, तो शायद वो countries हमारे ले stand ना ले, तो इसलिए ये दिक्कते भी आ सकती है, ठीक है, तो यहाँ पर हमें कुछ दे रखा है, कि free trade के बारे में और किसी को doubt है तो please पूछो, अजी किसी student को को doubt है, पताते नहीं हो भाई, चलो, hopefully आपने पढ़ लिया होगा, तो जो points हमने पढ़े, उन्हीं कहीं कहीं ना कहीं, यहाँ पर क्या किया हुए, summarize कर दिया है, चलो, आगे बढ़ते हैं फिर, forms of regional integration groupings, अब हम बात कर रहे हैं, कि जो regional integrations होती है, वो कौन-कौन से forms में होती है, तो देखो, यह जो topic है, कि कौन-कौन सी forms में regional integration किया जाता है, ठीक है, that we are going to cover in the next part, उसको हम next part में cover करेंगे, तब तक I just hope students, I just request you, to all of you, इसको यहाँ तक अच्छे से पढ़के रखना, ताकि next class में हम आगे का जो portion है, वो अच्छे से revise कर सके, चलो, भाय, take care students, तब तक के लिए, का जिए जाए, झा कि क बिए.